मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे हिंदी व्याकरण का पाठ सात, सर्वनाम। ठीक है, हमने इस लेसन को आपको रीड करवाया है और हमने होमवर्क दिया था कि आप क्वेश्चन नंबर का और खा अपनी कॉपी में करने का प्रयास करेंगे। आइए हम उन्हीं प्रश्नों को आज दोबारा दोहराते हैं और इन उन्हें आपको इनके आंसर रिपीट करवाते हैं। ओके, पहला क्वेश्चन है, सर्वनाम किसे कहते हैं, उदाहरण सहित लिखो। तो इसका आंसर है, सर्वनाम किसे कहते हैं, उदाहरण सहित लिखो। तो यहाँ पर है, संज्ञा के स्थान पर जिन शब्दों का प्रयोग किया जाता है उन्हें सर्वनाम कहते हैं। जैसे उदाहरण है, मैं, वह, तुम, हम, तुमको आदि। ठीक है, संज्ञा के स्थान पर जिन शब्दों का प्रयोग किया जाता है उन्हें सर्वनाम कहते हैं। उदाहरण है, मैं, वह, तुम, हम, तुमको आदि। ठीक है, अब क्वेश्चन नंबर टू में आएंगे, सर्वनाम के कितने भेद होते हैं और उनके नाम लिखो। ठीक है, तो यहाँ पर है आंसर, सर्वनाम के छह भेद होते हैं, जिसमें पहला भेद है पुरुषवाचक सर्वनाम, सेकंड है संबंधवाचक सर्वनाम, थर्ड है निश्चयवाचक सर्वनाम और फोर्थ है अनिश्चयवाचक सर्वनाम, फिफ्थ है प्रश्न प्रश्नवाचक सर्वनाम और सिक्स है निजवाचक सर्वनाम। तो यहाँ पर संज्ञा सर्वनाम के छह भेद बताए गए हैं। ठीक है, जिसका नाम है पुरुषवाचक सर्वनाम, संबंधवाचक सर्वनाम, निश्चयवाचक सर्वनाम, अनिश्चयवाचक सर्वनाम या प्रश्नवाचक सर्वनाम, फिर निजवाचक सर्वनाम। ठीक है, आइए हम क्वेश्चन नंबर खा देखेंगे। दिए गए वाक्यों में सर्वनाम शब्दों का गलत प्रयोग हुआ है, उन्हें इन्हें सही करके पुनः लिखो। ठीक है, तो इसमें है वे आया है, तो इसका सही वाक्य क्या होगा, सर्वनाम शब्द का वह आया है। सेकंड नंबर है वह खीर, वह वह ने खीर खाई, तो इसका आंसर है सर्वनाम शब्द है इसका सही, उसने खीर खाई। थर्ड नंबर है उसने उसका नाम, उसने उसका काम किया, तो उसने उसका काम किया, ये राइट आंसर है। ठीक है, फिर है वे यह खेत, वे यह खेत हमारा है, तो ये आंसर क्या आएगा इसका, यह खेत हमारा है। अब नेक्स्ट है रेखांकित सब संज्ञा शब्द के स्थान पर उचित सर्वनाम शब्दों का प्रयोग करना है। ठीक है, जैसे यहाँ पर दिया है राजीव, राजीव की बहन, बहन के स्थान पर राजीव के स्थान, राजीव की स्कूल गया, तो ये जो अंडरलाइन है उससे हमें सुधार कर सही सर्वनाम शब्दों का प्रयोग करना है। तो यहाँ पर क्या होगा, राजीव अपनी बहन के साथ स्कूल गया। ठीक है, सेकंड नंबर है, अध्यापिका ने श्याम से कहा, श्याम जाकर श्याम की जगह बैठो। तो ये फिर अशुद्ध है तो इसे हमें सर्वनाम शब्द में राइट जमाना है, ठीक है? तो यहाँ पर लिखा, अध्यापिका ने श्याम से कहा, तुम जाकर उस जगह बैठो, ठीक है? फिर थर्ड नंबर है, संदीप ने, संदीप की भक्ति से ईश्वर को प्रसन्न किया। तो इसका आंसर है, संदीप ने अपनी, संदीप संदीप दो बार आया है तो यहाँ पर एक संदीप को क्या करना है, उसे हटा के हमें सही सर्वनाम शब्द यूज़ करना है ना। तो यहाँ पर क्या आएगा, संदीप ने अपनी भक्ति से ईश्वर को प्रसन्न किया, ठीक है। फिर है, पिताजी ने आकाश आकाश से कहा, आकाश आकाश की किताब लाओ। तो इसका आंसर है, पिताजी ने आकाश से कहा, तुम अपनी किताब लाओ, ठीक है। तो यहाँ पर जो डबल बार वर्ड्स आया है तो उसकी जगह में क्या कहा गया है, तुम अपनी का यूज़ किया गया है, ठीक है। अब है नेक्स्ट क्वेश्चन, उचित विकल्प पर सही का चिन्ह लगाओ। फर्स्ट नंबर है, इनमें से कौन सा शब्द पुरुषवाचक सर्वनाम नहीं है। अब यहाँ पर जैसे एग्जाम्पल में बताया गया था कि जो पुरुषवाचक सर्वनाम होते हैं उनमें क्या-क्या यूज होता है, मैं, हम, मुझे, हमें, है ना, या तू, तुम, आप, उसका, तुम्हारा, या फिर उसका, उसकी, उसको, है ना, उनको, ये सब चीज़ें किसमें यूज होता है, पुरुषवाचक सर्वनाम में आते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर कौन सा वर्ड्स नहीं आएगा, वह आता है, तुम भी आता है, मैं भी आता है, लेकिन कौन जो वर्ड्स होता है वो नहीं आता है शब्द, ठीक है। तो यहाँ पर क्वेश्चन दिया है इनमें से कौन सा शब्द पुरुषवाचक सर्वनाम नहीं है, तो ये कौन, ठीक है, किसका कौन सा सर्वनाम है, निजवाचक सर्वनाम, प्रश्नवाचक सर्वनाम, संबंधवाचक सर्वनाम, निश्चयवाचक सर्वनाम। तो इसका आंसर है किसका, क्वेश्चन कर रहा है किसका कौन सा सर्वनाम है, क्वेश्चन मार्क लगा ही हुआ है, तो ये क्या अपने आप में एक प्रश्नवाचक चिन्ह है, ठीक है। अब है थर्ड नंबर, इनमें से कौन सा शब्द सर्वनाम नहीं है, कैसे, नहीं, कुछ या फिर हम। तो इसका आंसर क्या आएगा, नहीं, ठीक है। शब्द इनमें से कौन सा शब्द सर्वनाम नहीं है, नहीं जो वर्ड्स है वो इसमें ये सर्वनाम शब्द नहीं है, ठीक है। तो आज के लिए होमवर्क है आपका कि आप इन क्वेश्चनों को अपने कॉपी में कंप्लीट करके आएंगे। Okay, bye bye students.